आज किस वीडियो में हम सीखने वाले हैं MS Access में Reports Option का यूज है Reports Option का यूज करने के लिए Reports बनाने के लिए हम Create टैब में जाते हैं और Create टैब में देखें ये Report Group के सभी Option दिये गए हैं Reports का यूज क्या होता है जैसे कि Reports का मतलब ही होता है किसी चीज का प्रिंट निकालना है तो जो database table के तर आपके record रखे हुए है ज़िए आप उनका print निकालना चाहते हैं और सारे records को एक जैसे Excel में हम बनाते हैं सारे data को एक column की column के रूप में है और सभी data को अगर एक list वाइस जैसे generate करना चाहते हैं के लिए MS Access में report option का इस्तमाल किया जाता है report को बनाने के यहां पर अलग-अलग तरीके दिये गए हैं यहां पर हम वेकिक करके सारे option का जीचेंगे पहला दिया गया है report तो जैसे हम report में click करते हैं तो देखे जो भी table select होती उसके में आटोमेटिक रिपोर्ट क्रिएट कर लेता है यह देखे आप देख सकते हैं जितनी field होंगी वो सारी field report में आज आती है केवल हमको click करना भी यहां पर बार बार नाम इसलिए आरा क्योंकि इस तरीके से यह देखे यह table select these student details जब इसमों double click करेंगे इसमें भी सी तरीके से report जो है वो repeat हो रहा है तो report option पर simple click करने पर create में यह report option है कि direct आपको एक report create कर देगा और अगर आप report का print preview देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप जो है format में ही जाकर के view में जाकर के यहां से print preview अगर देखेंगे तो इस तरीके की report जो है प्रिंट जाएगी जिसमें student ID student name student पादा ने में student mother ने फिर ऐसे ही अगले page में भी आप जाकर के देख सकते हैं तो आप बिल्कुल create में जाकर के report option में क्लिक करें और report आपकी बन जाएगी और फिर उसके बाद आप format में जाकर के print preview में क्लिक करें और report का आप प्रिंट प्रिंट देख सकते हैं अब report का इस्तमाल जैसे हमने बताएगी print out निकालने के लिए तो report बन चुकी है यहाँ पर जैसे print option में क्लिक करेंगे और यहां से printer का नाम select करेंगे क्लिक करेंगे तो report का print out निकल जाएगा तो हमने सीगा create tab के अंतरगा simple option इस report के दौरा किस तरीके से report क्रियेट की जा सकते हैं इसको भी हम close कर सकते हैं चाहें तो हम इसको save भी कर सकते हैं और युदि हमने यहां पर इस तरीके से लिख दिया और आप इसमें यह report है table है form है अगर आप यह लिख देते हैं तो आपको भी हमीज़ा तुरम क्लियर हो जाएगा कि आपने report बन आई हुई है कि क्या बनाय हु जाएगी अब यहां पर हम सीखते है report के दूसरे option का यूज तो report गुरुप के अंतरगत देखे यहां पर अगला option दिया गया है जिसके द्वारा बड़ी आइसानी के report बना सकते हैं वो है report wizard जैसे कि हमने table बनाना सीखा था wizard के द्वारा form बनाना सीखा था हमने wizard के द्वारा which help you to create simple customized report इस option का इस्तमाल करके हम report को अपनी सुद्धान सर बना सकते हैं जैसे हम इस पर click करेंगे देखे report का report wizard का पहला step आगे हम आप report में क्या-क्या field आप रखना चाहते हैं मालीज हम student ID रखना चाहते हैं student का नाम रखना चाहते हैं contact number और student की data बढ़ते हैं केवल हम चा लिए इन बटनों का इस्तमाल होता है और यहां से field को इस तरह लाने के लिए इन बटनों का इस्तमाल करेंगे यह एक एक करके field को लेकर के आएंगी एक साथ सभी field को लेकर के आएंगी यह हमने query में, farm में और table में भी तरीकी समय किया हुआ था अब उसके बार next button में click do you want to add any grouping levels, इसकार की होता है कि आप किसी चीज के अधार पर जो है अपने record को group करना चाहते हैं तो आप record को group भी कर सकते हैं, जैसे माली जी हमने student का address लेकर के रखते हैं, यहां पर city लेकर के रखते हैं, तो जो एक सी city के student होते हैं, वो एक group में आते हैं, heading एक बार दिए हैं तो अभी हम यहां पर किसी प्रकार से group API नहीं करना चाहते हैं, simple हमको next button में क्लिक करना है, इधी आप अपनी report को किसी के according ascending or descending order में जमाना चाहते हैं, तो आप यहां select कर लीजे, माली जी हमने student के name के अधार पर अपनी report को ascending order में जमाना चाहते हैं, तो हम यहां पर student का ना नाम select है, जो के ascending order में, यहां पर जुबारा भी यह field इसलिए दी गए, यह माली जे दो student के नाम एक से होते हैं, तो उसके बाद आप कौन सी field लेंगे, और उस field को किस तरीके से आप उसको ascending order में जमाएंगे, उसके लिए आप फूरी field select का सकते हैं, तभी हमने यहां पर student क यहां से अब हम report का layout select करते हैं, columnar report में देखे कुछ इस तरीके से हैं, जैसे कि हमने form बनाया था, field के जो नाम है वो यहां पर दिखाए देंगे, और record यहां पर दिखाए देंगे, by default report जो है वो टेबलर format में होती है, टेबलर format में मतलब जैसे हम excel में बर करते हैं, और excel में जो report जो होती है वो table के data sheet view की तरह ही होती है, तो layout यहां पर columnar भी आप select कर सकते हैं, tabular भी select कर सकते हैं, justified भी select कर सकते हैं, अब यह हम tabular लेते हैं, report आपको किस तरीके से print करनी है, page में जो भी fields हैं, वो portrait में मतलब लगबाई में आप print करेंगे, देखे, landscape अगर हम select करते हैं check box checks रहता है, adjust field width, so all field fit on page, अगर आप चाहते हैं कि सारी field page में fit हो जाए, उसके लिए check box को check रहने दे, next button में click करें, यहां से जो report बनेगी, उसका color design किस तरीके का होगा, यह हम यहां select कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है, उस design को आप रिजिए, next button में click करिए, what title do you want for your report, आप report का क्या title देना चाहते हैं, तो आप यहां पर report का title दे सकते हैं, report का सीधिया preview देखना चाहते हैं, report का design view में आप open करना चाहते हैं, माली जह हम direct report का preview देना चाहते हैं, यहां से हम preview the report option को select करेंगे, finish button में click करेंगे, देखिए message आ रहा है, already do you want to replace it, आपने यह प्रिंट में records हैं, वो सारे records इस तरीके से और इस तरीके की design जैसी reports के उसके आदार पर यहां पर आ चुके हैं, अब जैसे ही आप इसको प्रिंट करना चाहते हैं, बड़े आसानी से आप इसको प्रिंट भी कर सकते हैं, अगे यह आप इसको PDF format में से शेफ करना चाहते हैं और email भी कर सकते हैं, इसका जब भी आप print निकालना चाहते हैं, प्रिंट निकाल सकते हैं, प्रिंट निकालने के लिए बस आपको देखे, print preview option में है, यहाँ पे आप print button में क्लिक करिए, और यहां से printer का नाम स्रेट करिए, कितनी copy की print निकालना चाहते हैं, प्रिद एक मतलब दोनों साइट निकाल सकता है, तो two-sided में आप यहां से two-sided select कर लीजे, okay button में क्लिक करिए, तो आपका जो report है, वो दोनों साइट पेज में print हो जाएगी, अगर हम इस print preview को close करना चाहते हैं, यहां से close कर सकते हैं, जैसे हम close करते हैं, देखे हम report के design view में आ चुके है, और design view में हमने आपको बताया भी था, आप form design करते समय है, इस सारे option का इस्टमाल करके भी आप report को जो की modification करना चाहते हैं, तो वो कर सकते हैं, report को अगर आप close करना चाहते हैं, तो report को close भी कर सकते हैं, यहां पर हमने सीखा create option के अंतरकर, जो है, यह report wizard option का इस्टमाल करके, क जैसे, create tab के अंतर गये तो report आजम दीखेंगे, blank report option का यह, जैसे हम blank report option पर क्लिक करते हैं, तो उसके पहले हमें क्या करता होगा, जैसे हम यहां पर blank report option के लिक करते हैं, तो यहां पर एक blank report इसी लिक कर आजिए, जैसे पहले क्या था, जिर्फार के दौर रए रेपोर्ट बना जेते हैं, तो repeat selection की करते हैं, यहां पर हम लिक करते हैं, तो भी टेवी select होगी थी, वो टेवी ने अनुसार आटमाटिक report बन जादी थी, वेकिन blank report में क्या हो जाए है, इस रही कि इस blank report दिखाई है, अब हम यहाँ पर इस table के दोरा record बनाना चाहते हैं, उसे हमें flat करना पड़ता है, उसके हमको इस format tab में जाने के बाद, हमको add existing field में जाना है, add existing field में जाना के पाद, पीज़ एविलेबिल इन आतके, सभी table जो भी आपने अपने database के अचाहते हैं, सभी table आपके यहाँ पर दिखाई दे रही, माली जी हम course, course की table पर उसके तुना रेडी हम एक रेकोर्ड बनाना चाहते हैं, तो हम को से course अगरी का यहाँ दिरेशन जाना, उस रिगे से field आपके दिखाई रही है, तो उसके रिकोर्ड के हम पर दाई की जाते हैं, और उसकी जो heading है, वो भी यहाँ पर इस तरीके से field को insert करने के बाद, नॉर्मल गेखे, फॉर्मेटिंग के यह सारे options रहे हैं, जो शिट टिकी को दबा करके, एक साम सरेट कर सकते हैं, इनकी जो भी heading बग इस परकार से blank report option का use करके बड़ी आसानी चाहते है, यहां पर भी आपको कोई group add करना है, इस परकते हैं, माली जी हम course name के इसार group add करना जाते हैं, तो इसार group add हो जाएगा, अगर हम एक course name के इसार short करना आते हैं तो इसार short की हो जाएगा, जो option wizard में आ रहे है, वो option हम इसार आता है, इसार नहीं कि बिजार में रहे हैं, विजार में बनाने का or shorting करने का option पहाए, इसमें भी हम जुने है, बड़े षिक्वर्च की तरीकर बना सकते हैं, यहां पर हम चाल सकते हैं, यहां पर हम से खीका, ब्लैंग के रिपोर्ट आप्शन आई हैं, ब्लैंग के रिपोर्ट करके और फिन डिपोर्ट रेगेंग आपकर के रिपोर्ट बनाई जाए हैं